हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास 11 के Political Science से चैप्टर 7 के प्रश्नों का उत्तर, जिसका शीर्षक है संघवाद। पार्ट वन में चार प्रश्नों का उत्तर आप लोग जान चुके हैं। अब पार्ट टू में बाकी के प्रश्नों का उत्तर जानेंगे। पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रांत के गठन का आधार होना चाहिए और क्यों? पहला सामान्य भाषा, दूसरा सामान्य आर्थिक हित, तीसरा है सामान्य क्षेत्र और चौथा है प्रशासनिक सुविधा। किसी प्रांत के गठन का आधार क्या होना चाहिए, यानी राज्य के गठन का आधार क्या होना चाहिए? तो आधुनिक युग में इस पर नए दृष्टिकोण की आवश्यकता है। अंग्रेजों ने भारत में प्रांतों का गठन प्रशासनिक सुविधा के आधार पर किया था, परंतु आज के युग में भाषाई क्षेत्र के आधार पर प्रांतों का गठन यानी राज्यों का गठन उचित माना जाता है, क्योंकि समाज में अनेक विविधताएं होती हैं। आपसी विश्वास से संघवाद का कामकाज आसानी से चलाने का प्रयास किया जाता है। कोई एक इकाई, प्रांत, भाषाई समुदाय आदि मिलकर संघ का निर्माण करते हैं और संघवाद मजबूती के साथ आगे बढ़े, इसके लिए इकाइयों में टकराव कम से कम होना चाहिए। अतः भारत में राज्यों का पुनर्गठन भाषाई आधार पर किया गया है। कोई एक भाषाई समुदाय पूरे संघ पर हावी न हो जाए, इस कारण इकाई क्षेत्रों की अपनी भाषा, धर्म, संप्रदाय या सामुदायिक पहचान बनी रहती है और वे इकाई अपनी अलग-अलग पहचान होते हुए भी संघ की एकता में विश्वास रखती है। उत्तर भारत के प्रदेशों राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश तथा बिहार के अधिकांश लोग हिंदी बोलते हैं। यदि इन सभी प्रांतों को मिलाकर एक प्रदेश बना दिया जाए तो क्या ऐसा करना संघवाद के विचारों से संगत होगा? तर्क आपको देना है, तर्क देकर इसका उत्तर देना है। तो इसका उत्तर इस तरह से होगा। उत्तर भारत के प्रदेशों राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार के अधिकांश लोग हिंदी बोलते हैं। ठीक है, यदि इन सभी प्रांतों को मिलाकर एक प्रदेश बना दिया जाए तो ऐसा करना संघवाद के विचार से असंगत होगा, अच्छा नहीं होगा। जैसा कि हम जानते हैं कि संघवाद एक संस्थागत प्रणाली है जो दो प्रकार के राजनीतिक व्यवस्थाओं को समाहित करती है, मिलाती है। इसमें एक प्रांतीय स्तर की होती है और दूसरी केंद्रीय स्तर की। लोगों की दोहरी पहचान होती है, दोहरी निष्ठाएं होती है। वे अपने अपने क्षेत्र के भी होते हैं और राष्ट्र के भी होते हैं। अतः उपरोक्त प्रदेशों को केवल हिंदी भाषा के आधार पर एक प्रदेश बनाना संघवाद के विचार से असंगत है। पाठ का सातवां प्रश्न है, भारतीय संविधान की ऐसी चार विशेषताओं का उल्लेख करें जिसमें प्रादेशिक सरकार की अपेक्षा केंद्रीय सरकार को ज्यादा शक्ति प्रदान की गई है? इसका उत्तर इस तरह से होगा। भारत के संविधान में दो प्रकार की सरकारों की बात मानी जाती है, मानी गई है। एक है जो संपूर्ण भारत के लिए, जिसको संघीय सरकार कहते हैं, और दूसरी प्रत्येक संघीय इकाई के लिए राज्य सरकार होती है। ये दोनों ही संवैधानिक सरकारें हैं और इनके स्पष्ट कार्य क्षेत्र हैं। भारतीय संविधान की ऐसी चार विशेषताएं निम्नलिखित है जिसमें केंद्रीय सरकार को राज्य सरकार की अपेक्षा अधिक शक्तिशाली बनाया गया है। पहला है, किसी राज्य के अस्तित्व और उसकी भौगोलिक सीमाओं के स्थायित्व पर संसद का नियंत्रण होता है। अनुच्छेद तीन के अनुसार संसद किसी राज्य में उसका राज्य क्षेत्र या अलग अथवा दो या दो से अधिक राज्यों को मिलाकर एक नए नए राज्य का निर्माण कर सकती है। वह किसी राज्य की सीमाओं का नाम में परिवर्तन भी कर सकती है, पर इस शक्ति के दुरुपयोग को रोकने के लिए संविधान पहले प्रभावित राज्य के विधानमंडल को विचार व्यक्त करने का अवसर देता है। और दूसरा है, संविधान में केंद्र को अत्यधिक शक्तिशाली बनाने वाले कुछ आपातकालीन प्रावधान भी दिए गए हैं। आपातकाल में संसद को यह शक्ति प्राप्त होती है कि वह राज्य सूची के विषयों पर भी कानून बना सकती है। तीसरी विशेषता है, सामान्य स्थिति में भी केंद्र सरकार को अत्यंत वित्तीय शक्ति प्राप्त होती है। पहला, आय के प्रमुख संसाधनों पर केंद्र सरकार का नियंत्रण होता है। केंद्र के पास आय के अनेक संसाधन हैं और राज्य अनुदानों और वित्तीय सहायता के लिए केंद्र पर आश्रित होता है। दूसरा, स्वतंत्रता के बाद भारत की आर्थिक प्रगति के लिए नियोजन का प्रयोग किया गया है। केंद्रीय योजना आयोग की नियुक्ति करता है जो राज्यों के संसाधन प्रबंधन की निगरानी भी करता है। केंद्र सरकार राज्यों को अनुदान और कर्जा देती है, जिससे विभिन्न राज्यों के साथ भेदभाव भी किया जाता है। विपक्षी दलों की सरकार वाले राज्यों के साथ भेदभाव का रवैया अपनाया जाता है। चौथी विशेषता है, राज्यपाल धारा तीन सौ छप्पन का प्रयोग करते हुए, क्योंकि राज्यपाल केंद्र के एजेंट के रूप में काम करता है। राज्यपाल को यह अधिकार है कि वह राज्य सरकार को हटाने और विधानसभा भंग करने का प्रतिवेदन राष्ट्रपति को स्वीकृति के लिए भेज सकता है। सामान्य परिस्थितियों में भी राज्यपाल किसी विधेयक को राष्ट्रपति की स्वीकृति के लिए सुरक्षित रख सकता है। पांचवी विशेषता है, ऐसी परिस्थितियां भी आती है जब केंद्र राज्य सूची के विषय पर कानून बनाए, पर ऐसा करने के लिए राज्यसभा की अनुमति लेना आवश्यक हो जाता है। छठी विशेषता है, अनुच्छेद दो सौ दो सौ सत्तावन के अनुसार प्रत्येक राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग इस प्रकार करेगी जिससे संघ की कार्यपालिका के कार्य में कोई अड़चन न आए। संघ की कार्यपालिका का शक्ति का विस्तार किसी राज्य को ऐसे निर्देश देने का होगा जो भारत सरकार को इस प्रयोजन के लिए अत्यंत आवश्यक प्रतीत होती हो। सातवीं विशेषता है कि अखिल भारतीय सेवा में चयनित अधिकारी राज्यों के प्रशासन में कार्य करते हैं।
किसी क्षेत्र में सैनिक शासन लागू हो तो संसद को अधिकार है कि वह केंद्र या राज्य के किसी भी अधिकारी के द्वारा शांति व्यवस्था बनाए रखने या उसकी बहाली के लिए किए गए किसी भी काम को कानून सम्मत करार दे सके। इसके अंतर्गत सशक्त बल विशिष्ट शक्ति अधिनियम का निर्माण किया गया है। पाठ का आठवां प्रश्न है, बहुत से प्रदेश राज्यपाल की भूमिका को लेकर नाखुश क्यों है? इसका उत्तर इस तरह से है, राज्यपाल की भूमिका केंद्र और राज्यों के बीच सदैव तनाव का कारण बनती है। भारतीय संविधान के अनुसार राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होती है। राज्यपाल अपने कार्यों के लिए राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। राष्ट्रपति राज्यपाल को जब चाहे हटा सकता है अथवा उसका ट्रांसफर कर सकता है। कुछ विद्वानों का मत है कि राज्यपाल राज्य में केंद्र के एजेंट के रूप में काम करता है। पिछले कुछ समय से तो राज्यपाल की भूमिका को लेकर भारत में काफी विवाद रहा है। विशेष तौर पर ऐसे राज्यों की सरकारों ने राज्यपाल की भूमिका की कड़ी आलोचना की है जहां विरोधी दलों की सरकारें बनी है। राज्यपालों से संबंधित विवाद का एक मुख्य प्रश्न यह भी रहा है कि राज्यपाल को किन परिस्थितियों में राष्ट्रपति शासन की सिफारिश करनी चाहिए। कुछ राज्य सरकारों का यह मत है कि कई बार ऐसा होता है कि राज्यों की संवैधानिक मशीनरी विफल नहीं होती तो भी राज्यपाल केंद्र सरकार के इशारे पर राज्य में राष्ट्रपति शासन की सिफारिश कर देता है। इस तनाव को कम करने के लिए राज्यपालों को समझदारी से काम लेनी चाहिए। उत्तर प्रदेश में 21 फरवरी उन्नीस सौ अंठानवे को तत्कालीन राज्यपाल रामोस भंडारी ने कल्याण सिंह सरकार को गिराकर राज्यपाल के पद को, जो राज्यपाल के पद की गरिमा को ठेस पहुंचाई। 2 फरवरी 2005 को गोवा में हुए नाटकीय घटनाक्रम में तत्कालीन राज्यपाल एस सी जमीर ने विधानसभा में विश्वास मत हासिल करने के बावजूद भी भाजपा सरकार के मनोहर पर्रिकर सरकार को बर्खास्त कर दिया। यह एक राजनीतिक व्यवस्था का पराघात है। बिहार में तत्कालीन राज्यपाल बूटा सिंह का आचरण भी विवादास्पद रहा। उन्होंने 2005 में विधानसभा भंग कर दी। सुप्रीम कोर्ट ने विधानसभा भंग किए जाने को अनुचित ठहराया। इन्हीं कारणों से बहुत से प्रदेश राज्यपाल की भूमिका को लेकर नाखुश रहते हैं, क्योंकि राज्यपाल केंद्र के प्रतिनिधि के रूप में राज्य की संवैधानिक प्रमुख की भूमिका का निर्वहन नहीं करते। राजनीतिक दलों के नित्य नए गठबंधन बनने और टूटने की प्रक्रिया के इस काल में राज्यपाल को अपना स्वतंत्र दृष्टिकोण अपनाना चाहिए और स्वयं विवेकी शक्तियों का प्रयोग करते समय निष्पक्षता का परिचय देना चाहिए। पाठ का नौवां प्रश्न है, यदि शासन संविधान के प्रावधान के अनुकूल नहीं चल रहा है तो ऐसे प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकता है। बताएं निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति किसी देश में राष्ट्रपति शासन लगाने के लिहाज से संगत है और कौन सी नहीं, संक्षेप में कारण दीजिए। तो पहला परिस्थिति, राज्य के विधानसभा के मुख्य विपक्षी दल के दो सदस्यों को अपराधियों ने मार दिया और विपक्षी दल प्रदेश सरकार को भंग करने की मांग कर रहे हैं।
दूसरी सिचुएशन, फिरौती वसूलने के लिए छोटे बच्चों के अपहरण की घटनाएं बढ़ रही है और महिलाओं के विरुद्ध अपराधों में इजाफा हो रहा है। तीसरा कारण है, प्रदेश में हुए हाल में विधानसभा चुनाव में किसी दल को बहुमत नहीं मिला। भय यह है कि एक दल दूसरे दल के कुछ विधायकों से धन देकर अपने पक्ष में उनका समर्थन हासिल कर लेगा। चौथा है, केंद्र और प्रदेश में अलग अलग दलों का शासन है और दोनों एक दूसरे के कट्टर शत्रु हैं। पांचवा है, सांप्रदायिक दंगे में 200 से ज्यादा लोग मारे गए हैं। और छठा है, दो प्रदेशों के बीच चल रहे जल विवाद में एक प्रदेश ने सर्वोच्च न्यायालय का आदेश मानने से इनकार कर दिया। इस प्रश्न का उत्तर इस तरह से होगा। प्रश्न में छह परिस्थितियां हैं। छह परिस्थितियों का उत्तर इस तरह से है। इसमें पहला का है, जो पहली परिस्थिति है उसका उत्तर है, यह राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने का उचित कारण नहीं है। वास्तव में इन अपराधियों को दंडित किया जाना चाहिए। दूसरे का, इस समय भी राष्ट्रपति शासन की सिफारिश करना उचित नहीं है, वरन राज्य सरकार को चाहिए कि वह राज्य में कानून और व्यवस्था की स्थिति में सुधार करे। तीसरे का, इस स्थिति में भी बिना किसी ठोस सबूत के केवल आशंका रहने पर राष्ट्रपति शासन लगाना असंगत होगा, जैसा कि राज्यपाल बूटा सिंह ने बिहार में किया था। चौथी परिस्थिति का उत्तर है, यहाँ भी राष्ट्रपति शासन लगाने का उचित कारण नहीं बनता। केंद्र और राज्यों में अलग अलग दलों की सरकारें हो सकती है। पांचवीं परिस्थिति का उत्तर है कि यहाँ सरकार शासन की असफलता का मामला है और इस स्थिति और इस स्थिति में राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा दिया जाना चाहिए। छठे परिस्थिति का जो छठा जो परिस्थिति बनी है उसका उत्तर है कि ऐसी स्थिति में उस प्रदेश की सरकार के कर्तव्य असंवैधानिक कहलाएंगे और राष्ट्रपति शासन भी लगाया जा सकता है। कोर्ट की अवमानना का सामना उस प्रदेश की सरकार को करना पड़ेगा। दसवां प्रश्न है, ज्यादा स्वायत्तता की चाह में प्रदेशों ने क्या मांगे उठाई है? उसका उत्तर है, संविधान ने केंद्र को राज्यों की अपेक्षा अधिक शक्तिशाली बनाया। यद्यपि संविधान विभिन्न क्षेत्रों के अलग अलग पहचान को मान्यता देता है, लेकिन फिर भी वह केंद्र को अधिक शक्ति देता है। एक बार राज्य की पहचान के सिद्धांत को मान्यता मिल जाती है, तब यह स्वाभाविक है कि वह पूरे देश के शासन में और अपने शासकीय क्षेत्र में राज्यों द्वारा ज्यादा शक्ति तथा भूमिका की मांग उठाई जाए। इसी कारण राज्य ज्यादा शक्ति की मांग करते हैं। समय समय पर राज्यों ने ज्यादा शक्ति और स्वायत्तता देने की मांग की है। 1960 के दशक में कांग्रेस के वर्चस्व में कमी आई और उनके राज्यों में विरोधी दल की सत्ता हो गई। इससे राज्यों की और ज्यादा शक्ति और स्वायत्तता की मांग बढ़ने लगी। अलग अलग राज्यों के लिए स्वायत्तता का अलग अलग अर्थ है।
कुछ राज्य शक्ति विभाजन को राज्यों के पक्ष में बदलने की मांग करते हैं। तमिलनाडु, पंजाब, पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों ने स्वायत्तता का अलग अलग अर्थ है। कुछ राज्य शक्ति विभाजन को राज्यों के पक्ष में बदलने की मांग करते हैं। तमिलनाडु, पंजाब, पश्चिम बंगाल जैसे राज्यों की स्वायत्तता की मांग उठाई। कुछ राज्यों का स्वायत्तता का अर्थ है कि राज्यों के पास आय के स्रोत अधिक होने चाहिए। कुछ राज्यों के स्वायत्तता का अर्थ है कि केंद्र के राज्य प्रशासनिक तंत्र पर नियंत्रण को रोकना है। इसके अलावा स्वायत्तता की मांग सांस्कृतिक भाषाई मुद्दों से संबंधित है। तमिलनाडु में हिंदी का विरोध, पंजाब में पंजाबी भाषा एवं संस्कृति के प्रोत्साहन की मांग इस प्रकार के एग्जाम्पल है, उदाहरण है। पाठ का ग्यारहवां प्रश्न है, क्या कुछ प्रदेशों में शासन के लिए विशेष प्रावधान होना चाहिए? क्या इससे दूसरे प्रदेशों में नाराजगी पैदा होगी? क्या इस विशेष प्रावधानों के कारण देश के विभिन्न क्षेत्रों के बीच एकता मजबूत करने में मदद मिलती है? इसका उत्तर है, जब कुछ राज्यों में विशेष प्रावधानों के अंतर्गत उसका शासन चलाया जाता है तो अन्य राज्यों के लिए नाराजगी पैदा करता है। एग्जाम्पल के लिए उत्तरांचल राज्य बनने से पूर्व उत्तर प्रदेश का भाग था। उत्तर प्रदेश के लोग जहां चाहे रह सकते थे, परंतु अब उत्तरांचल को विशेष दर्जा मिलने के कारण उत्तरांचल के बाहर के लोग वहां अचल संपत्ति नहीं खरीद सकते, जबकि उत्तरांचल के लोग उत्तर प्रदेश जैसे राज्यों में जहां चाहे संपत्ति खरीद सकते हैं। अस्थायी रूप से मूल निवासी का दर्जा उत्तरांचल अथवा अन्य किसी विशेष दर्जा प्राप्त विशेष प्रावधानों द्वारा शासित राज्य में किसी बाहरी राज्य के व्यक्ति को नहीं मिल सकता। इस कारण दूसरे राज्यों में नाराजगी पैदा होती है। धारा 370 के लागू रहने के कारण जम्मू और कश्मीर को विशेष दर्जा प्राप्त था, जो अब नहीं है। 370 धारा को हटा दिया गया है, लेकिन अतः भारत भारत की संसद वहां की विधायिका की अनुमति के बिना उसमें कोई संशोधन नहीं कर सकती थी। अतः अन्य राज्यों में नाराजगी पैदा होती है। शक्ति के बंटवारे की योजना के तहत संविधान प्रदत्त शक्तियां सभी राज्यों को समान रूप से प्राप्त है, परंतु कुछ राज्यों के लिए विशिष्ट सामाजिक और ऐतिहासिक परिस्थितियों के अनुरूप संविधान कुछ विशेष अधिकारों की व्यवस्था करता है। असम, नागालैंड, अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम आदि राज्यों में विशेष प्रावधान लागू है। ठीक इसी प्रकार हिमाचल प्रदेश, उत्तरांचल आदि कुछ पहाड़ी राज्यों में भी प्रावधान लागू है। अनेक लोगों की मान्यता है कि संघीय व्यवस्था में शक्तियों का औपचारिक और समान विभाजन संघ के सभी इकाइयों राज्यों पर समान रूप से लागू होने चाहिए। अतः जब भी ऐसे विशिष्ट प्रावधानों की व्यवस्था संविधान में की जाती है तो उसका कुछ विरोध होता है। इस प्रकार इस बात की भी शंका होती है कि विशिष्ट प्रावधानों से उन क्षेत्रों में अलगाववादी प्रवृत्तियां मुखर हो सकती है। संघीय व्यवस्था की सफलता के लिए व राष्ट्र की एकता को बनाए रखने के लिए इन विशेष प्रावधानों का होना आवश्यक है। इन प्रावधानों के कारण उन प्रदेशों की अपनी व्यक्तिगत संस्कृति की पहचान बनी रहती है।